नमस्कार फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे इस नए वीडियो में। फ्रेंड्स, पिछले 11 Parts में जो कंप्यूटर से संबंधित क्वेश्चंस नहीं कंप्लीट हो पाए हैं वो इस वीडियो में देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, कंप्यूटर का आधारभूत ढांचा किसके द्वारा विकसित किया गया था? तो इनका नाम था जॉन वॉन न्यूमैन। और फ्रेंड्स, इस तरह से भी पूछा जा सकता है, ये क्वेश्चन पहले ही शामिल कर चुका हूँ इस तरह से, कंप्यूटर के विकास में सर्वाधिक योगदान किन का है? तो वो कौन है? न्यूमैन ही है, जॉन वॉन न्यूमैन। इनका सबसे ज़्यादा योगदान है कंप्यूटर के विकास में। नेक्स्ट क्वेश्चन, कंप्यूटर की भाषा जावा किसके द्वारा विकसित की गई थी? तो फ्रेंड्स, पहले इसके खोजकर्ता का पहले शामिल कर चुका हूँ क्वेश्चन। इस इंटरनेट की भाषा जावा के खोजकर्ता कौन है? James Gosling. James Gosling ने कहाँ काम करते हुए ये विकसित की थी? Sun micro system. Sun micro system के द्वारा ये विकसित की गई भाषा है जावा। कंप्यूटर में इंटरनेट की भाषा है जावा। जॉन कैमवी, जॉन कैमेनी ने 1964 में कौन सी भाषा विकसित की थी? तो ये भाषा थी बेसिक। बेसिक भाषा हाई लेवल लैंग्वेज है एक बेसिक भी। बेसिक की फुल फॉर्म होती है beginners all purpose symbolic interaction code, ये इसकी फुल फॉर्म होती है। नेक्स्ट, सबसे सस्ता मेमोरी डिवाइस कौन सा, सा होता है? कॉस्ट पर बिट के हिसाब से ये चीपेस्ट है फ्रेंड्स, ये इसका नाम है सीडी, फुल फॉर्म होती है कॉम्पैक्ट डिस्क। कंप्यूटर डाटा को प्रोसेस करने हेतु किस भाषा का प्रयोग करता है? कंप्यूटर डाटा को प्रोसेस करने के लिए कौन सी भाषा का यूज करता है? बाइनरी भाषा का यूज करता है। कंप्यूटर केवल बाइनरी भाषा को ही समझता है, यही इसकी मातृभाषा होती है, बाइनरी भाषा ही। रिप्लेस की शॉर्टकट की क्या होगी? रिप्लेस करने के लिए शॉर्टकट की होगी कंट्रोल प्लस एच, और कंट्रोल प्लस वी से पेस्ट करने के लिए यूज करते हैं, और कंट्रोल प्लस एक्स का कट करने के लिए, कंट्रोल प्लस सी का कट कॉपी करने के लिए यूज करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, आधुनिक कंप्यूटर की खोज कब हुई थी? 1946 में फ्रेंड्स आधुनिक कंप्यूटर की, आधुनिक इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर की खोज हुई थी। और पहली बार सुपर कंप्यूटर की खोज कब हुई थी? इसके समय 30 जोड़ दो छियालीस में 76, 1976 में सुपर कंप्यूटर पहली बार बनाया गया था। कंप्यूटर का हिंदी नाम क्या है? संगणक। संगणक है फ्रेंड्स कंप्यूटर का हिंदी नाम। कंप्यूटर का मुख्य पटल कहलाता है मदरबोर्ड, कंप्यूटर का मुख्य पटल कहलाता है, याद रखें। इसी पर कंट्रोल यूनिट, बाकी A L U control unit सभी कुछ इसी पर होता है, मदरबोर्ड पर ही।
Excel, power point, web, Word किस प्रकार के सॉफ्टवेयर हैं? ये तीनों के तीनों फ्रेंड्स एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर्स हैं। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के उदाहरण हैं, याद रखें फ्रेंड्स। वेब ब्राउजिंग के दौरान स्वयं खुलने वाला विज्ञापन विंडो क्या कहलाता है? तो फ्रेंड्स जैसे ही आप इंटरनेट पर कोई साइट खोलते हो तो पॉपअप के रूप में आपके साथ अपने आप ही एडवर्टाइजमेंट के रूप में विंडो सामने आ जाती है, उसको आप डिलीट करते हो, उसके बाद सही जो मैटर आपको पढ़ना है वो पढ़ते हो। इंटरनेट के पिता, फादर ऑफ इंटरनेट किन्हें कहा जाता है? तो ये हैं फ्रेंड्स विंसेंट सर्फ, विंट सर्फ, ये फादर ऑफ इंटरनेट है। और डब्ल्यू डब्ल्यू के खोजकर्ता कौन है? Tim Berners Lee. World wide web के खोजकर्ता टिम बर्नर्स ली हैं। किस पीढ़ी के कंप्यूटरों में आईसी चिप का प्रयोग किया जाने लगा था? तो फ्रेंड्स इंटीग्रेटेड सर्किट चिप्स का प्रयोग पहली बार किन, किस पीढ़ी के कंप्यूटरों में किया जाने लगा था? तीसरी पीढ़ी के। आईसी चिप्स की खोज किसने की थी? जैक किल्बी। जैक किल्बी के इस आविष्कार के साथ ही तीसरी पीढ़ी के कंप्यूटर्स की शुरुआत हो गई थी। पहले पीढ़ी के कंप्यूटरों में यूज होती थी फ्रेंड्स वैक्यूम ट्यूब, सेकंड पीढ़ी में वैक्यूम ट्यूब की जगह ले ली थी ट्रांजिस्टर ने, और तीसरी पीढ़ी में ट्रांजिस्टर की जगह ले ली थी आईसी चिप ने। इंटीग्रेटेड सर्किट चिप, ये इसकी फुल फॉर्म होती है और ये सिलिकॉन की बनी होती हैं। Next question, CAD C A D शब्द का संबंध कंप्यूटर में किससे है? तो ये कम काफ़ी पूछा जाता है फ्रेंड्स, इसकी फुल फॉर्म भी इसकी कैड की, तो ये डिजाइन से संबंधित है। फुल फॉर्म में डिजाइन नाम आता है, computer aided design, D for design. Basic किस प्रकार की भाषा का उदाहरण है? ये फ्रेंड्स हाई लेवल की लैंग्वेज है, पहले मैं आपको बता चुका हूँ। इसकी खोज की थी उन्नीस सौ चौंसठ में जॉन कैमेनी ने, जॉन कैमेनी ने इसकी खोज की थी। चुंबकीय डिस्क पर किस पदार्थ की परत होती है? चुंबकीय डिस्क पर फ्रेंड्स परत होती है किसकी? आयरन ऑक्साइड पर, आयरन ऑक्साइड की परत होती है। और आईसी चिप्स पर, आईसी चिप जो यूज करते हैं उस पर इंटीग्रेटेड सर्किट चिप, उस पर किसकी परत होती है? कमेंट्स में जल्दी से लिख दीजिए। नेक्स्ट देखते हैं, वह इनपुट डिवाइस जो सुपरमार्केट्स में व्यापक रूप से प्रयोग की जाती है उसका नाम है B C R. B C R की फुल फॉर्म होती है बार कोड रीडर। ये वो इनपुट डिवाइस होता है जो सुपरमार्केट्स में बहुत ज़्यादा यूज होता है। कार्ट्रिज ये किसका हिस्सा होती है? कार्ट्रिज फ्रेंड्स किस में होती है? प्रिंटर का हिस्सा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ईमेल भेजना किसके समान माना जाता है? तो पुराने टाइम में जो फ्रेंड्स पत्र लिखे जाते थे उसकी जगह वर्तमान में क्या भेजे जाते हैं? ईमेल। ईमेल की फुल फॉर्म होती है इलेक्ट्रॉनिक मेल। काफ़ी सारी कंपनियां ये सुविधाएं सुविधा प्रदान करती है ईमेल की। जीमेल इनमें सबसे मेन है, याहू है, और भी कई सारी कंपनियां हैं। और फ्रेंड्स ईमेल की खोज सबसे पहले की थी रे टॉमलिंसन। रे टॉमलिंसन ने इसकी खोज की थी। गिगो का पूरा नाम क्या है? ये कंप्यूटर की फ्रेंड्स खासियत बताता है GIGO. Garbage in garbage out. यदि आप गल-, गलत डाटा इनपुट करेंगे तो आउटपुट भी आपको गलती मिलेगा, और यदि आपने सही इनपुट डाला है तो आपको आउटपुट भी सही मिलेगा। कंप्यूटर अपने आप से पहचान नहीं कर पाता कि जो आप उसमें डाटा डाल रहे हो वो गलत है या सही है। विश्व के पहले इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का नाम क्या था? विश्व का सबसे पहले इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का नाम था एनिएक। ये प्रथम पीढ़ी का कंप्यूटर था और 1946 में इसका निर्माण हुआ था। एनिएक का निर्माण किस वर्ष हुआ था? 1946 में। इसकी फुल फॉर्म क्या है, पूरा नाम क्या है? Electronic numerical integrator and computer, ये इसका फुल फॉर्म है। एनिएक का निर्माण किन्होंने किया था? इन वैज्ञानिकों के नाम भी याद रखिए आप। 1946 में जॉन मेस्लो और जे प्रेस्पर एकर्ट, इन्होंने इसका निर्माण किया था। एनिएक किस पीढ़ी का कंप्यूटर था? पहली पीढ़ी का कंप्यूटर था, प्रथम पीढ़ी का कंप्यूटर। पहली पीढ़ी कब से कब तक थी? 1942 से 1955 के बीच में कंप्यूटर की पहली पीढ़ी थी। आगे लगभग दस, हर दस साल की पीढ़ी रही है इसकी कंप्यूटर की। एनिएक और आईबीएम 650 ये थे पहली पीढ़ी के कंप्यूटर। अगला प्रश्न, कंप्यूटर की पहली पीढ़ी कब से कब तक थी? 1942 से 1955 के बीच कंप्यूटर की पहली पीढ़ी थी। निर्वात ट्यूब, वैक्यूम ट्यूब का प्रयोग कहाँ होता था? तो मेमोरी और सर्किट के निर्माण में, मेमोरी यूनिट और सर्किट के निर्माण में निर्वात ट्यूबों का पहली पीढ़ी के कंप्यूटर्स में प्रयोग होता था, वैक्यूम ट्यूब्स का। मेमोरी के स्टोरेज के लिए इस पीढ़ी के कंप्यूटर्स में प्रयोग होते थे तो मैग्नेटिक ड्रम्स, ये मेमोरी के लिए यूज होते थे, मेमोरी कार्ड की जगह।
कंप्यूटर की दूसरी पीढ़ी कब से कब तक थी? 1955 से 1964 के बीच में। 1942 से 1955 में पहली पीढ़ी थी, 1955 से 1964 लगभग 10 10 12 12 वर्ष के फासले की ये रही थी। ये नौ वर्ष की थी सेकंड पीढ़ी। सेकंड जनरेशन के कंप्यूटर में निर्वात ट्यूब की जगह प्रयोग होने लगा। तो निर्वात ट्यूब की जगह, वैक्यूम ट्यूब की जगह क्या प्रयोग होने लगा था? ट्रांजिस्टर। तीसरी पीढ़ी के कंप्यूटर कब से कब तक थे? 1965 से उन्नीस सौ चौहत्तर। ये तीसरी पीढ़ी शुरू हो गई थी उन्नीस सौ पैंसठ से उन्नीस सौ चौहत्तर के बीच। नेक्स्ट क्वेश्चन, उच्च स्तरीय भाषाएं कोबोल और फोरट्रान किस पीढ़ी के कंप्यूटर में पहली बार प्रयोग हुई थी? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है फ्रेंड्स। उच्च स्तरीय भाषाएं हैं, इनका विकास हो गया था सेकंड जनरेशन के कंप्यूटर्स में 1955 से उन्नीस के बीच में। और सेकंड जनरेशन के कंप्यूटर्स के एग्जाम्पल हैं हनीवेल 200 और आईबीएम 1401। कोबोल फ्रेंड्स ये बिजनेस के काम में बी फॉर बिजनेस होता है, इसमें बिजनेस के पर्पज से यूज की जाती है। और फोरट्रान इसकी फुल फॉर्म फार्मूला ट्रांसलेशन होता है और ये विज्ञान के क्षेत्र में प्रयोग की जाती है। जैक किल्बी के आविष्कार आईसी चिप से किस पीढ़ी के कंप्यूटरों की शुरुआत हुई? तो फ्रेंड्स जैक किल्बी ने आविष्कार किया था आईसी चिप का उस उन्नीस सौ उन्नीस सौ पैंसठ से उन्नीस सौ चौहत्तर के बीच में तीसरी पीढ़ी के कंप्यूटरों की शुरुआत हो गई थी इस आविष्कार के साथ ही। थर्ड जनरेशन के कंप्यूटर्स में कौन सी हाई लेवल लैंग्वेजेज उपयोग करना शुरू हुआ? तो फ्रेंड्स सेकंड जन जो जनरेशन थी कोबोल और फोरट्रॉन भाषाएं विकसित की गई थी, उन्हीं का एडवांस रूप थर्ड जनरेशन में यूज होने लगा। फोरट्रॉन टू थ्री फोर का यूज होने लगा और पास्कल लैंग्वेज का यूज होने लगा था। पहली बार रैम का प्रयोग किस पीढ़ी के कंप्यूटर्स में शुरू हुआ? सबसे पहले रैम का मतलब होता है ये अस्थायी मेमोरी होती है कंप्यूटर की, रैंडम एक्सेस मेमोरी, ये इसकी फुल फॉर्म होती है। और ये कंप्यूटर की प्राइमरी मेमोरीज में अस्थायी होती है लेकिन प्राइमरी होती है, बिजली जाते ही ये इसका डाटा गायब हो जाता है। किस पीढ़ी के कंप्यूटर से शुरू हुआ? तीसरी पीढ़ी के कंप्यूटर में पहली बार रैम का प्रयोग। तीसरी पीढ़ी के कंप्यूटर के उदाहरण क्या क्या हैं? I B M three sixty friends तीसरी पीढ़ी के कंप्यूटर का उदाहरण है। तो फ्रेंड्स उन्नीस सौ चौहत्तर में तीसरी पीढ़ी खत्म हो गई थी। उन्नीस सौ चौहत्तर से उन्नीस सौ नवासी के बीच आती है फिर चौथी पीढ़ी कंप्यूटर्स की। इसमें क्या यूज होने लगा था? एल एस आई चिप के प्रयोग वाली जनरेशन कौन सी थी? चतुर्थ पीढ़ी। एल एस आई होता है लार्ज स्केल इंटीग्रेशन और V L S S V L S I इनका प्रयोग होने लगा था चौथी पीढ़ी में, very large scale integration. Micro processor का निर्माण इस पीढ़ी में हुआ। तो फ्रेंड्स जिस तरह से आईसी चिप्स के लिए जानी जाती है तीसरी पीढ़ी, ट्रांजिस्टर के लिए जानी जाती है सेकंड पीढ़ी और फर्स्ट पीढ़ी जानी जाती है वैक्यूम ट्यूब्स के लिए, उसी तरह माइक्रो प्रोसेसर के लिए जानी जाती है चौथी पीढ़ी, याद रखें ये।
चतुर्थ पीढ़ी के कंप्यूटर्स का समयकाल क्या था? उन्नीस सौ चौहत्तर से उन्नीस सौ नवासी के बीच का। टेली प्रोसेसिंग व टाइम शेयरिंग का प्रयोग किस पीढ़ी के कंप्यूटर में हुआ? तो फ्रेंड्स, इसका प्रयोग थर्ड जनरेशन के कंप्यूटर्स में हुआ, याद रखें। चतुर्थ चतुर्थ पीढ़ी के मुख्य अवयव क्या था? तो फ्रेंड्स, पहले बता चुका हूँ, L S I large scale integration, वृहत हिंदी में इसको बोलते हैं वृहद एकीकृत परिपथ। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व का पहला सुपर कंप्यूटर कब बना था? विश्व में सबसे पहला सुपर कंप्यूटर बना था फ्रेंड्स उन्नीस सौ छिहत्तर में। इस सुपर कंप्यूटर का नाम था क्रे। दुनिया का पहला कंप्यूटर किस साल बना था? उन्नीस सौ छियालीस में पहला कंप्यूटर बना था और उन्नीस सौ छिहत्तर में तीस साल बाद पहला सुपर कंप्यूटर बन गया था। क्रे क्या है? सी आर ए वाई, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, कई बार पूछा हुआ है। तो ये क्या है फ्रेंड्स? एक सुपर कंप्यूटर का नाम है और ये दुनिया का पहला सुपर कंप्यूटर था। उन्नीस सौ छिहत्तर में बने प्रथम सुपर कंप्यूटर का नाम क्या था? इसका था Cray one, C R A Y one, ये इसका नाम था पहले सुपर कंप्यूटर का। क्रे वन को एक रिसर्च कंपनी ने बनाया था। और भारत का पहला सुपर कंप्यूटर कब बना था? उन्नीस सौ इक्यानवे में सी डैक ने इसको बनाया था। इसका नाम था परम। परम की फुल फॉर्म होती है पैरेलल मशीन। सी डैक ने प्रथम सुपर कंप्यूटर परम कब बनाया था? उन्नीस सौ इक्यानवे में इसको बनाया था, पहला सुपर कंप्यूटर परम। किस कंपनी ने बनाया था? सी डैक ने, ये ध्यान रखें फ्रेंड्स। सेंटर, सी डैक की फुल फॉर्म होती है centre for development of advanced computing. Param दो हज़ार आठ हज़ार की फुल फॉर्म क्या है? Parallel machine. परम में पी ए आर ए इनसे बनता है पैरेलल, और एक अल्फ़ाबेट बच गया एम, उससे बनता है मशीन। पैकमैन नामक प्रसिद्ध कंप्यूटर किस काम के लिए बना था? पैकमैन फ्रेंड्स खेल के लिए बना था, बहुत ही फेमस कंप्यूटर था पैकमैन, वो खेल के लिए बना था, बहुत ही। पिछले वीडियो में ईमेल से संबंधित क्वेश्चन शामिल किए थे, उनमें फ्रेंड्स ये क्वेश्चन छूट गया था, कौन सा प्रोटोकॉल ईमेल भेजने में प्रयुक्त होता है? तो फ्रेंड्स वो प्रोटोकॉल है S M T P. S M T P की फुल फॉर्म होती है simple mail transfer protocol. S M T P का यूज करते हैं ईमेल भेजने के लिए, ये प्रोटोकॉल होता है। किस प्रोटोकॉल द्वारा वर्ल्ड वाइड वेब में पहुंचा जा सकता है? तो ये प्रोटोकॉल है friends H T T P, hyper text transfer protocol. ये वर्ल्ड वाइड वेब में पहुंचने का प्रोटोकॉल होता है और ईमेल भेजने का प्रोटोकॉल होता है एस एम टी पी, याद रखें। इनमें से कौन सा एक उपयुक्त ऑडियो फाइल फॉर्मेट नहीं है? तो बाकी सभी ऑडियो फाइल फॉर्मेट हैं, लेकिन M P four, M P four ये वीडियो की फाइल फॉर्मेट है फ्रेंड्स, ये ऑडियो फाइल फॉर्मेट नहीं है। M P three, F L V, W A V ये सभी ऑडियो फाइल फॉर्मेट हैं। एंटीवायरस सॉफ्टवेयर के उदाहरण कौन-कौन से हैं? तो अवीरा, क्यूकिल, कास्परस्काई ये सभी एंटीवायरस सॉफ्टवेयर है, वायरस से बचाते हैं आपके कंप्यूटर को।
इंटरनेट में कंप्यूटरों को जोड़ा जाता है। इंटरनेट से कंप्यूटरों को किससे जोड़ते हैं? मॉडम के द्वारा, और इसकी फुल फॉर्म होती है मॉड्यूलेटर डी मॉड्यूलेटर। फ्रेंड्स, आज का क्वेश्चन रहेगा आपसे कि कंप्यूटर के विकास में जैक किल्बी, जैक किल्बी का क्या योगदान था? बहुत ही टफ क्वेश्चन है। फ्रेंड्स, यदि आप रेगुलरली सही जवाब दे रहे हैं, वीडियोज़ को लाइक कर रहे हैं, कमेंट कर रहे हैं, तो इस QUIZ CONTEST में ज़रूर पार्टिसिपेट करें। इसके रूल आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। तो ये वो दोस्त हैं जो रेगुलरली वीडियोज़ को लाइक कर रहे हैं। अपना पंडित हैं, हरिकेश कुमार हैं, संतोष गुज्जर, रोहित कुमार, शेख कबीर, शबनम, संदीप कुमार, पूनम शर्मा, रोहित कुमार और कमलेश कुमार। तो फ्रेंड्स, इसी तरह से लाइक करते रहिए वीडियोज़ को और अपने फ्रेंड्स में, व्हाट्सएप ग्रुप्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा। फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और आप किस तरह के वीडियो चाहते हैं ये भी कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, हर महीने QUIZ CONTEST आयोजित किए जाते रहेंगे इस चैनल पर आगे से। तो सिर्फ तीन फ्रेंड्स के नाम मेरे पास आए हैं, सात फ्रेंड्स के नाम चाहिए मेरे को। धन्यवाद दोस्तों।